कानपर के नगर निगम सभागार में संभाव कारिकरम के अंतरगत जन सुनवाई का आजन किया गया जिसमें लोगों की शिकायतों का निस्तारण हुआ इस दोरान अपर नगर आयुक्त सहीत कई अधिकारी मौजूद रहे बता देकी कारिकरम की अधियाक्षुता कर रहे अपर नगर आयुक्त सूरिकानत वितरपाथी और रूली गुपता ने बताया कि नगर विकास मंत्री ने संभाव कारिकरम की शुरुआती है इसके तहित हर मंगलवार को जन सुनवाई की जाएगी जिसमें लोगों की शिकायतों का तदकाल निस्तारन होगा वहीं शिकायत करताओं ने पार्क में कबजा, अधिक्रमान लाइट की व्यवस्था, गंदगी और ग्रह कर सम्मंधित शिकायत ने की शिकायतों पर अपर नगर आयक्तुने सम्मंधित अधिकारियों को निस्तारन के निर्देश दिये इस दोरान साहयक अपर नगर आयक्तुर जोली गुपता, साहयक अलका श्री वास्तव, उद्ध्यान अधिक्षक, भीके सेंग समेत कई अधिकारी मौजूद रहे हाला कि जन सुनवाई का पहला दिन होने के कारण ज्यादा लोग नहीं आ सके यह मानी नगर विकास मंत्री जी द्वारा संभव के तहत प्रती मंगलवार दस से बारा बजे प्रतेश की प्रतेख नगर निगम में जन सुनवाई का आयोजन किया जाएगा उसी के तहथ आज हमारे आप नगर निगम में समभव के तहथ जन सुनवाई का आयोजन किया गया है इसमें सुबह से शिकायत करता, दस बजे से आ रहे है अपनी शिकायत दर्ज करा रहे है अभी तक आठ लोग आ चुके हैं हमारे पस और हर तरह की शिकायत नगर निगम से संबंदित है जो भी है वो भी दर्ज कराई है जैसे करसुधार की कराई है अतिक्रमण की भी है मुटेशन की है लाइट की है पार्क में दीक अबजा है तो उसकी भी है तो सभी तरह की शिकायते हैं दर्ज कराएगा इसमें और प्रचार भी इसका कराया जाएगा ताकि अधिक से अधिक शिकायत करता हमारे आए और अपने जो भी शिकायत है वो दर्ज कराके अपना निस् अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो हमें लाइक करें, सब्सक्राइब करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और हाँ बेल आइकॉन दबाना न भूले ताकि हर ख़बर का आपडेट आप तक पहुंचे तुरंद आप हमें स्टा, ट्विटर और फेस्बुक पर भी फॉलो कर सकते हैं हमारे आईटी है अट तरेट ज्यम्धी ड्यूस फ्लाश